से पहले आप लोग अपने गोल्स को दो पार्ट में डिवाइड करो। सब लोग ध्यान से सुनिएगा, time table बनाने से पहले अपने गोल्स को आप दो पार्ट में डिवाइड करो। पहला शॉर्ट टर्म गोल, दूसरा लॉन्ग टर्म गोल। अब आप इसको ध्यान से सुनिएगा, मतलब time table बनाने से पहले आपको आपके माइंड में गोल तो क्लियर होना चाहिए कि आपको लाइफ में करना क्या है। लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म गोल का मतलब समझा देता हूं। शॉर्ट टर्म गोल का मतलब है मंथली, वीकली और डे वाइज गोल, इनको शॉर्ट टर्म गोल कहते हैं। Monthly goal, weekly goal and day wise goal, इनको हम लोग क्या कहते हैं? शॉर्ट टर्म गोल। और लॉन्ग टर्म गोल होता है वन ईयर गोल, कि मेरा एक्चुअली टारगेट क्या है, मुझे नीट में रैंक बनाना है, मुझे बोर्ड में टॉप करना है, मुझे जेई में रैंक बनाना है, ये हमारे लॉन्ग टर्म गोल होते हैं। तो पहले तो अपना गोल डिसाइड करो कि आपका गोल क्या है, शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म डिसाइड कर लिया, बस उसके बाद आप time table बनाने के लिए बैठो। जब मैंने आपको कहा कि आपको शॉर्ट टर्म गोल भी बनाना है, मंथली, वीकली, है ना, उसका मतलब समझा देता हूं। मंथली शॉर्ट टर्म गोल कैसे बनेगा, एक सब्जेक्ट उठाओ, सोचो कि इस मंथ में मुझे ये चैप्टर खत्म करने हैं, ये मंथली गोल होते हैं, इसको शॉर्ट टर्म गोल कहते हैं। फिजिक्स में मैं दो चैप्टर तीन चैप्टर खत्म कर लूंगा इस मंथ में, केमिस्ट्री में चार चैप्टर खत्म कर लूंगा इस मंथ में, बायो में मैं पांच चैप्टर खत्म कर लूंगा इस मंथ में। इस तरह से आपका मंथली गोल होना चाहिए जो कि शॉर्ट शॉर्ट टर्म गोल होता है। वीकली गोल कैसे बनता है, इस चैप्टर को मुझे इस वीक में ये सारे टॉपिक खत्म करने हैं, वीकली गोल। और डे वाइज गोल कैसे होता है, मुझे एमसीक्यूज की प्रैक्टिस करनी है और जितना मुझे पढ़ाया जा रहा है ऑनलाइन पाठशाला में मुझे उसका रिवीजन करना है। ये शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म गोल बनाने आप सीखो क्योंकि वो बहुत ज्यादा काम आएंगे। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, time table कभी भी जो पेज पे लिखा है वो जनरलाइज होना चाहिए, जनरलाइज, और उस पर हर दिन उस पर वेरिएबली आप लोगों को काम करना रहता है। अब आपको समझाता हूं मैं शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म गोल का फायदा क्या होता है, तो आप लोग ध्यान से सुनिएगा। जब भी आप time table बनाते हैं, देखो उसमें से बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे, अभी देखो 900 के करीब बच्चे देख रहे हैं, बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जो स्कूल जाते होंगे, जो मुझे अभी सुन रहे हैं, बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जो रिपीटर होंगे, जो अगले साल पेपर देने वाले लेकिन स्कूल नहीं जाते। तो मैं आप सबको कहता हूं कि आपके रूटीन में सबसे पहले आप लोग time table, time table last में मैं आप लोगों के लिए बना के लाया, मैं आपको बता देता हूं ये time table है जिसको आपको नोट डाउन करना है, लेकिन उससे पहले कुछ चीजें मैं आपको क्लियर कर देता हूं। ये जनरल time table मैं आपको थोड़ी देर में बताने वाला हूं, लेकिन कुछ जनरल चीजें जो आप लोगों से डिस्कस करता हूं। आपके time table में एटलीस्ट तीन चीजें तो होनी ही चाहिए। पहला, आपका स्लीपिंग टाइम। बहुत सारे बच्चे टारगेट के चक्कर में स्लीप को इग्नोर कर देते हैं। time table मैं लास्ट में बताऊंगा। पहला स्लीपिंग टाइम, आपको अच्छे से सोना है। मैं तीन चीजें बताता हूं, उसको एक्सप्लेन करता हूं। पहला है आपका स्लीपिंग टाइम, कम से कम छह घंटे का नींद आपको लेना है, और शॉर्ट नैप्स होती हैं वो भी आपको दिन में लेनी होती हैं। एक स्टडी के थ्रू साइंस ने भी प्रूव किया है, जब तक आप अच्छी नींद नहीं लोगे आपका माइंड फ्रेश नहीं होगा, आपके माइंड की कैपेबिलिटी बढ़ेगी नहीं। हजार बच्चे इस वक्त देख रहे हैं, आप लोग सब ध्यान से सुनिएगा, इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं सबसे पहले आप लोगों को ध्यान रखना है कि स्लीप को इग्नोर नहीं करना, आप लोगों को छह घंटे का नींद कम से कम लेना है। लेकिन इसका मतलब ये कभी नहीं है कि सर ने बोला है स्लीप इग्नोर नहीं करनी, सारा दिन सो रहे हैं। सारा दिन सोने से या ऐसी लंबी स्लीप लेने से, बहुत सारे लोग होते हैं बहुत शाणे होते हैं, सर ने बोला है सोना है रात को दस बजे से सुबह उठ रहे हैं भाई साहब सात बजे, वो स्लीप सही नहीं है। छह घंटा, छह घंटा स्लीप रात का आपको मैं बताऊंगा, इस time table पे मैं लिख के लाया हूं, आपको मैं नोट डाउन करवाऊंगा। सो आपको स्लीप को इग्नोर नहीं करना है, लेकिन अति हर चीज की खराब होती है, ज्यादा सोना भी नहीं है, पहली चीज तो ये हो गया। लेकिन स्लीप आपकी छह घंटे की कम से कम होनी चाहिए, उसको इग्नोर नहीं करना, ये आप लोग प्रॉमिस करोगे, पहली चीज तो सबको समझ में आता है। और साइंटिफिकली प्रूव है, जब तक आप अच्छे से सोओगे नहीं आपके माइंड की कैपेबिलिटी बढ़ेगी नहीं, पहला चीज। दूसरा चीज, दूसरी चीज है स्ट्रेस बूस्टर। आप अपने time table में स्ट्रेस बूस्टर नहीं डालते, इसीलिए आप लोगों को नींद आने लगती है और फाइनली स्ट्रेस होने लगता है, पढ़ाई में मन नहीं लगता। स्ट्रेस बूस्टर का मतलब क्या है? स्ट्रेस बूस्टर देखिए, अपने स्ट्रेस को कैसे कम कर सकते हो। अब अपने स्ट्रेस को बहुत तरीके से, अपने मम्मी पापा से बात करो, अपने छोटे भाई बहन, अपने बड़े भैया से, अपने बड़ी बहन के साथ आप खेलो, थोड़ा सा प्ले करो, क्रिकेट खेलने चले जाओ, थोड़ा सा वॉकिंग करके आओ, सोशल मीडिया में थोड़े से सोशल मीडिया में एक्टिव रहो। ये स्ट्रेस बूस्टर में आता है। बहुत लोग सोचते हैं सोशल मीडिया लोग दूर करने को बोलते हैं। मैं आपसे कहता हूं आप इतने दूर मत हो, आधे घंटे देखो दिन दुनिया में क्या चल रहा है। स्पेशली वो बच्चे जो एम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं, हजार, एक हजार, अभी ग्यारह सौ बच्चे देख रहे हैं जो एम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं, वो हमेशा न्यूज़पेपर पढ़ा करो, न्यूज़पेपर पढ़ो, सोशल मीडिया में एक्टिव रहो, क्या हो रहा है। अभी देखो जम्मू कश्मीर वाला हुआ था, तो ये सारे सीन आपको कैसे पता लगे जब सोशली आप लोग एक्टिव रहोगे। न्यूज़पेपर नहीं पढ़ते हो तो फेसबुक पे आपको बहुत सारी खबरें मिल जाती हैं। सो इसलिए वहां पर एक्टिव होना जरूरी है। तो आप आधा घंटा इसको बूस्ट, इसको स्ट्रेस बूस्टर कहते हैं। स्ट्रेस ये बेसिकली क्या करेगा, स्ट्रेस को रिलीज करेगा। समझ में आता है? Buster, I am so sorry, it's stress buster, stress booster नहीं, stress buster, I am saying stress booster. <laughs> Stress booster तो पहले से ही आपके साथ, आप लोग इतनी पढ़ाई कर रहे हो। स्ट्रेस बस्टर मतलब आपको स्ट्रेस को कम करना है, तो उसका तरीका क्या है, आप थोड़ा थोड़ा सोशल मीडिया इस्तेमाल क्या करो, देखा करो कि कौन क्या कर रहा है, थोड़ा थोड़ा पता होना चाहिए, लेकिन उसकी एडिक्शन नहीं होनी चाहिए। सब लोग ध्यान रखो, मोबाइल का मिसयूज नहीं करना है। आधे घंटे से ज्यादा आपको सोशल मीडिया पे एक्टिव नहीं रहना। आधे घंटे भी इसलिए रहना कि आपके दोस्त किस तरह से तैयारी कर रहे हैं, समझिए इस चीज को, ये आपको जानने की जरूरत है। तो आप लोगों को सेकंड जो अपने time table में किसी चीज का आपको डालना है तो वो स्ट्रेस बस्टर, स्ट्रेस को कैसे हम बस्ट करें, स्ट्रेस को कैसे हम खत्म करें, आता है सबको समझ में। और तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज है स्लॉट वाइज स्टडी करना। कैसे स्टडी करना? स्लॉट वाइज स्टडी करना बहुत इंपॉर्टेंट है। कैसे स्टडी करना? स्लॉट वाइज स्टडी करना बहुत इंपॉर्टेंट है। छोटे छोटे स्लॉट में स्टडी करो, आता है समझ में। जैसे मैं जिम जाता हूं, जिम वाला क्या कहता है, थोड़े थोड़े में खाओ, हर दो घंटे में थोड़ा खाओ, हर दो घंटे में थोड़ा खाओ। तो मैं आपसे कहता हूं आपको स्टडी भी स्लॉट्स में करनी चाहिए, जिसका time table अभी मैं बना के लाया हूं, मैं आपसे शेयर करूंगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं जिसको आपको ध्यान रखना है। तो तीन चीजों को इग्नोर बिल्कुल नहीं करना। लास्ट में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि बेसिकली आप लोगों को time table अभी लिखना है, मैं लिखवाऊंगा, आप लोगों को लिखना है, उसको फॉलो करना है। सबको समझ में आता है? बहुत बढ़िया बात है। फाइनली गाइज एक और इंपॉर्टेंट चीज बताना चाहूंगा, उसके बाद मैं आपको आप, जो time table मैं लेके आया हूं वो आपसे शेयर करूंगा। लास्ट क्या है, देखिए मैंने अभी कहा आपसे आपको स्लॉट वाइज स्टडी करनी है। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं ना, जैसे time table बनाने लगे तो ऐसा सोचते हैं दस से बारह मैं फिजिक्स पढ़ूंगा, बारह से लेके दो बजे तक केमिस्ट्री पढ़ूंगा, दो से लेके और चार बजे तक मैं मैथ्स पढ़ूंगा, बायो पढ़ूंगा। ऐसा सीरियस प्रोग्राम बना लेते हैं। अपने माइंड को जब आप इतना अनबिलीवेबल, एक ऐसी चीज जो पूरी नहीं हो सकती, जरा समझिए, एक ऐसी चीज जो कि पूरी नहीं हो सकती, अगर ऐसा टारगेट आप बना के दोगे, एक ऐसा टारगेट जो कि पूरा नहीं हो सकता, अगर आपने वो बना के दे दिया तो आपका माइंड उसको फॉलो नहीं करेगा। इसलिए आप लोगों को ध्यान रखना है, सब लोग ध्यान से सुनिए, ऐसा टारगेट अपने माइंड को मत दो जो इनिशियली पूरा नहीं कर सके, इसको थोड़े थोड़े आदत बनाने दो। इसलिए मैं आपसे कहता हूं कि स्लॉट्स में स्टडी किया करो, छह घंटे का लगातार स्टडी कोई नहीं कर सकता। अनबिलीवेबल time table मत दो अपने आप को, कोई फायदा नहीं है उसका। सबको समझ में आता है? सो आप लोग, अब मैं आपको time table लिखवाऊंगा, ध्यान से सुनो, उसके बाद मैं आप लोगों के क्वेरीज लूंगा जिसको आपको क्या करना है, मैं आपको आंसर दूंगा, आपको सवाल चैट सेक्शन में पूछना है और मैं यहां से देख पाऊंगा। सबको समझ में आता है? और एक और बात, मैंने बहुत बार देखा लोग ऐसा time table बना लेते हैं, इंग्लिश ये, हिंदी ये, वो काम नहीं करते। आपको सब्जेक्ट के साथ साथ हर रात को बैठ के उस time table में क्या टॉपिक कवर करोगे वो भी लिखना होता है। सबको समझ में आ गया time table का मतलब क्या है? अब मैं यहां पर जो सबसे बढ़िया time table है, कम से कम एक टॉपर से मैं बात कर चुका हूं और एक टॉपर का मैं इंटरव्यू देख चुका हूं, उसके बाद मैं ये time table आपके लिए बना के लाया हूं। आप सब लोग अभी 1200 बच्चे देख रहे हैं, सब लोग अभी कॉपी पेन ले लो और इसको नोट डाउन करो। अभी के अभी कॉपी पेन ले लो और इसको नोट डाउन करो। लेकिन मैं सबसे रिक्वेस्ट करूंगा, we are working very hard for you just because of your success. मैं आपसे कहता हूं, आप इसको नोट डाउन करने से पहले मैं आपसे दिल से एक रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि प्लीज आपको अगर ये सारे एफर्ट हमारे अच्छे लग रहे हो, हमारे टेक्निकल टीम के, हम जो कर रहे हैं आपके लिए, तो प्लीज आप एक लाइक का बटन जरूर दबाओ यार। मैं आपको सच में कह रहा हूं, ये लाइक का बटन हमें इतना बूस्ट करता है। हम लोग सोचते हैं हम आपके लिए जितनी मेहनत करें, जितनी इंफॉर्मेशन दे सकें उतना हम आपको दें, लेकिन आप लोगों का ये एक लाइक का बटन सीधे हमारे दिल को टच करता है और हम सोचते हैं आप बच्चों के लिए जितना कर सके उतना करें। लेकिन आप लोग, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, लाइक करो इन वीडियोस को, उन बच्चों तक लेके जाओ, subscribe करो, क्योंकि ये सारी चीज हमको बहुत ज्यादा मेहनत करने को कहती है कि इन बच्चों के लिए जितना करो उतना कम है। और आप लोग जानते हो पिछले डेढ़ साल से we are working very hard for you. पिछले बैच को पांच बजे उठना है, साढ़े चार से साढ़े चार बजे उठना है, साढ़े चार से पांच बजे तक फ्रेश हो जाना है। और फ्रेश होने का मतलब ब्रश व्रश करना है, पोटी वोटी जो आप करते हो कर लेना है। अब अब होता क्या मैं आपको बताता हूं, अगर आपको साढ़े चार बजे उठने की आदत नहीं है तो आपका पेट भी साफ नहीं होगा। अब इसमें हिचकिचाने की कोई बात नहीं है। सो इसलिए मैं आप लोगों को कह रहा हूं कि आप लोगों को थोड़े दिन लगेंगे इसमें हैबिचुअल होने के, आपके पेट को, आपकी फिजिक को भी थोड़े दिन लगेंगे। जैसे जैसे आप उठना शुरू कर दोगे उस टाइम पे आपका पेट भी उसी टाइम पे साफ होना शुरू हो जाएगा। तो साढ़े चार बजे उठ के साढ़े चार से पांच बजे तक ब्रश करके फ्रेश होके आप लोगों को अब क्या करना है, पांच से लेके साढ़े पांच बजे तक, नोट डाउन कर लो, पांच से लेके साढ़े पांच बजे तक सब लोग मॉर्निंग वॉक करोगे। सबको समझ में आता है? पांच से लेके साढ़े पांच बजे तक मॉर्निंग वॉक के लिए जाओगे। सुबह की जब तक आप ठंडी बढ़िया ऑक्सीजन अपने दिमाग में नहीं डालोगे, आपके माइंड का कंसंट्रेशन नहीं बढ़ेगा। तो आप लोग पांच से लेके साढ़े पांच तक आप लोग मॉर्निंग वॉक पे जाओगे, बाहर निकलोगे, ठंडी हवा में जाओगे, गार्डन में जाओ, गार्डन पे घास पे घूमो। अब उसके बाद आप नोट डाउन कर लीजिएगा, साढ़े पांच से छह बजे तक आपको मेडिटेशन करना है आपके माइंड को शार्प करने के लिए। भैया किसी युद्ध में आप उतरते हो तो आप अपने शस्त्रों को क्या करते हो, आप अपने शस्त्रों को शार्प करते हो, सही है। इसी तरह से आपको क्या करना है, साढ़े पांच से छह बजे तक बेटा मेडिटेशन करना है। मेडिटेशन कैसे होता है? <clears throat> आंखें बंद कर लो, आंखें बंद करने के बाद यहां पर ध्यान लगाओ, यहां पे बिल्कुल यहां पर ध्यान लगाओ, सबको समझ में आता है, सेंटर पे, और कंसंट्रेट करने की कोशिश करो, जिससे क्या होगा आपके माइंड की शार्पनेस, इसी को बोलते हैं शार्पनर। अगर आप सेंटर पे ध्यान लगाते हो तो आपका, आपका जो माइंड का कंसंट्रेशन लेवल है वो धीरे धीरे बढ़ने लगता है। तो आप लोगों को साढ़े पांच से छह बजे तक सब लोग नोट डाउन कर लो कि मेडिटेशन करना है। अब यहां तक देखिए, आपने साढ़े चार से छह बजे तक डेढ़ घंटे में आपने अपने लिए, अपने माइंड को शार्प किया, अपने लिए काम किया। अब आप हो जाओ तैयार। अब क्योंकि आपको हैबिट नहीं है तो आप सबसे पहला काम वो करोगे जो बिल्कुल भी बोरिंग नहीं है। अगर आपने सुबह सुबह ही बोरिंग काम उठा लिया तो आपको आ जाएगी नींद। इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको छह से लेके सात बजे तक, सिक्स टू सेवन, आप एक बुक लोगे, वो बुक में लास्ट नीट के दस सालों के पेपर होने चाहिए और उसके अंदर क्वेश्चन होने चाहिए। उस एक घंटे में आप लोग क्या करोगे, पांच फिजिक्स के, पांच केमिस्ट्री के, पांच बायो मैथ के क्वेश्चन सोल्व करोगे। ज्यादा भी कर सकते हो, लेकिन कम से कम पंद्रह से बीस क्वेश्चन उस एक घंटे में सोल्व करने हैं। माइंड को क्या करना है और ज्यादा क्या करना है, फ्रेश।
और वो तब होगा जब आप क्या करोगे, अपने माइंड को टारगेट दोगे, चल क्वेश्चन सोल्व करते हैं, चल क्वेश्चन सोल्व करते हैं, क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते हैं, पढ़ना नहीं है। सुबह सुबह उठते ही आपको डेढ़ घंटा अपने आप को देने के बाद छह से लेकर सात बजे तक एक घंटा आपको एमसीक्यू की प्रैक्टिस करनी है, कम से कम पंद्रह से बीस क्वेश्चन, और वो तीनों सब्जेक्ट के होने चाहिए। अब आप आ जाओ, जब आपने प्रैक्टिस कर ली आप पूरी तरह से जाग जाओगे, क्योंकि आपका माइंड जो है पूरी तरह से क्वेश्चंस में लगा हुआ है। अब आपको सात से लेके आठ बजे तक क्या करना है, जो आपने कल पढ़ा हमारी ऑनलाइन क्लासेस में, स्कूल में, कहीं भी आप पढ़ते हो, सात से लेके आठ बजे तक उसका रिवीजन करना है। तो सेवन टू एट, देखो पहले एमसीक्यू सोल्व करोगे, छह से सात, सात से आठ रिवीजन करोगे पिछली क्लासेस का जो आपको करवाया गया है। सबको समझ में आ गया? अब आते हैं हम लोग रेगुलर स्टडी पर। रेगुलर स्टडी में आठ से लेके ग्यारह बजे तक आपको अपनी रेगुलर स्टडी करनी है। तीन घंटे हैं, आठ से ग्यारह, आठ से नौ, नौ से दस, दस से ग्यारह। इसमें आपके पास तीन सब्जेक्ट होते हैं, तीनों सब्जेक्ट में आपको रेगुलर स्टडी करनी है। मतलब फिजिक्स को एक घंटा, केमिस्ट्री को एक घंटा, बायो को एक घंटा देना है। सबको क्लियर है? उसके बाद आपको क्या करना है, जरा ध्यान से सुनिएगा। उसके बाद आपको आठ से लेकर ग्यारह बजे तक जब आपकी स्टडी हो गई तो ग्यारह से बारह बजे तक आप आराम करो, आराम करो, रेस्ट ले लो, पापा से बात करो, पापा नहीं है मम्मी से बात करो, भाई से बात करो। आठ, ग्यारह से बारह तक आपको रेस्ट लेना है। तो आपके लिए मैंने यहां पर रेस्ट का भी अच्छा टाइम छोड़ा है। सो ग्यारह से बारह तक आप रेस्ट करो, घूमने चले जाओ, आप गाने सुनने गाने सुन लो, हो गया। बारह, अब बारह से लेकर दो बजे तक आपको अपने लेक्चर्स देखने हैं जो हमारे चैनल पे होते हैं। बारह से लेकर दो बजे तक का शेड्यूल, बारह से एक आपको पता है एमसीक्यूज चलते हैं, कल होगा, और एक से लेकर दो बजे तक वानी मैम का होता है। मान लीजिए जिस दिन बारह बजे नहीं हो रहा तो बारह से लेकर एक बजे तक आप अपना क्या करोगे, पूरा स्टडी। कई बच्चे कह रहे हैं हम लोग स्कूल जाते हैं, तो आप लोग स्कूल चले जाइए, स्कूल जाने के बाद आपको इसको फॉलो करना है आगे वाला। सो आप लोग ध्यान से सुनिएगा। सो बारह से लेकर दो बजे तक आपको मेड इजी चैनल पे आपको वीडियोस देखनी है जो अपलोड होंगी, वो आपके सिलेबस की हैं। दो से लेकर तीन बजे तक आपको रेस्ट और रिवीजन करना है, रेस्ट भी करना है और जो पढ़ाया गया उसका रिवीजन भी करना है। तीन से लेकर चार बजे तक फिजिक्स का गौरव सर का लेक्चर होता है, वो आपको देखना है। चार से लेकर पांच बजे तक फिर से रेस्ट और रिवीजन करना है। पांच से लेकर छह बजे तक आपका केमिस्ट्री का लेक्चर होता है, वो देखना है। छह से लेकर सात बजे तक फिर से आपको रेस्ट और रिवीजन करना है। कई लोग नोट डाउन कर रहे हैं तो आप इस पर्टिकुलर वीडियो को दोबारा देख लेना, ठीक है। और जो लोग स्कूल या कॉलेज जाते हैं वो अपना वो स्लॉट छोड़ के बाकी जगह पे आप क्या करना है, आपको बाकी जगह पे आपको बिल्कुल फॉलो करना है इस पर्टिकुलर सिलेबस को। उसके बाद अब आप देखिए पांच से छह तक केमिस्ट्री का लेक्चर होता है, छह से सात बजे तक आपको केमिस्ट्री का रिवीजन भी कर लेना है और आपको इवनिंग वॉक के लिए जाना है। सब लोग इवनिंग वॉक के लिए जरूर जाइए, जैसे मॉर्निंग वॉक होती है वैसे इवनिंग वॉक भी होता है। गार्डन में चले जाइए, अपने दोस्तों के साथ घूमिए छह से लेकर सात बजे तक। सात बजे वापस आ जाइए। अपने सात से लेकर आठ बजे तक के बीच में आप लोगों को अपनी फैमिली के साथ, अगर आप फैमिली आपके साथ अभी नहीं है, पापा मान लो काम पे गए हुए हैं, तो मम्मी को बोलो मेरा खाना लगा दो। सात से लेकर आठ बजे तक एनी how आप डिनर कर लो, आठ बजे के बाद खाना मत खाओ। बहुत लोगों की गंदी आदत होती है रात को नौ या दस बजे ग्यारह बजे खाना खाते हैं, सो ऐसा मत करो। सात से लेकर आठ बजे में डिनर खत्म कर दो, आ रहा है समझ में। उसके बाद आठ से लेके नौ बजे तक फिर से आपको लास्ट टेन ईयर का बुक उठाना है और एमसीक्यू सोल्व करने एट टू नाइन, आठ से लेकर नौ बजे तक आपको एमसीक्यू सोल्व करने हैं। उसके बाद आप देखिए नाइन टू टेन, बहुत बढ़िया स्लॉट निकाला मैंने आपसे। रात को नौ से लेकर दस बजे तक आप अपना सोशल मीडिया चेक कर लो और साथ में मोटिवेशन के सेशन देखो जो हमारे यहां पर होते हैं, ठीक है। तो नौ से लेकर दस बजे के टाइम में मैं आपको अमूमन क्या यहां पर अमूमन आपको क्या मिलूंगा, लाइव मिलूंगा आपको मोटिवेट करने के लिए। अब आपको दस से लेकर साढ़े दस बजे तक, ध्यान से सुनिएगा, दस से लेकर साढ़े दस बजे तक आपको करनी है कल की प्लानिंग। अब अगर मान लो कि आपने ऐसे लिखा है कि भैया कल मैं इस स्लॉट में आ, मुझे फिजिक्स पढ़नी है, इसमें मुझे बायो पढ़नी है, इसमें मुझे केमिस्ट्री पढ़नी है, तो क्या पढ़ना है उसका प्लानिंग आपको 10 से लेकर साढ़े दस बजे के बीच में कर डालना है। सबको समझ में आ गया क्या पढ़ना है? सबको समझ में आ गया अपना रूटीन? देखो ये जनरल वे से जो टॉपर फॉलो करते हैं वो बताया हूं मैं आपको, लेकिन अगर आप इसमें कुछ चेंजेस करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, लेकिन मैंने आपको बता दिया है। लेकिन जो लोग स्कूल नहीं जाते हैं वो इसको आसानी से फॉलो कर सकते हैं, जो लोग स्कूल जाते हैं वो बाकी बचे हुए स्लॉट में इसको फॉलो करिए। और फाइनली दस से लेकर साढ़े दस बजे तक अपना अगले दिन का प्लानिंग करने के बाद आप साढ़े दस बजे सो जाइए, मत जागिए उसके बाद। और साढ़े दस से लेकर साढ़े चार बजे तक छह घंटे का नींद होता है, तो आपको छह घंटे का नींद तो मिल गया ऐसे, और बीच में जो छोटे छोटे स्लैब्स आपको दिए हैं सोने के लिए, ठीक है, रेस्ट करने के लिए, वो भी आप लोगों को दे दिए। सो ये ओवरऑल मेरी तरफ से पूरा पूरा शेड्यूल है जिसको आपको फॉलो करना है। अगर आप ढंग से फॉलो करेंगे तो आपको फायदा होगा। इसमें आप अपने हिसाब से, अपने डेली रूटीन के हिसाब से, आपकी लाइफस्टाइल देखो मैं नहीं जानता हूं तो उसके हिसाब से आप थोड़ा थोड़ा मॉडिफाई कर सकते हो, लेकिन आप ध्यान रखिएगा आपको इसमें चीजें क्या इंक्लूड करनी है अपना सिलेबस बनाने के लिए। एक तो भैया अपना मतलब टारगेट पूरा करने के लिए देखो, एक तो कभी भी स्लीप को नहीं छोड़ना, आराम से सोना है। दूसरा, इसमें आपको स्लॉट्स में स्टडी करनी है, कभी भी रेगुलर स्टडी नहीं करनी, पांच पांच घंटे चार चार घंटे का टारगेट मत बनाना, कोई फायदा नहीं होता, ठीक है। आराम से सोने का टारगेट, आपके आ, सोने के टारगेट साथ साथ स्लॉट में स्टडी करने का टारगेट, और और सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, आप, मैं ऐसा नहीं कहता हूं सोशल मीडिया से दूर हो जाओ, लेकिन कम करो, आधा घंटे से ज्यादा मत करो। सो ये छोटी छोटी चीजें आप लोगों को ध्यान रखनी है। सो यहां से मैंने आपको आपका time table भी बिल्कुल शेयर कर दिया है। मैं आपसे।